हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। मैं हूं MJ. फ्रेंड्स, सीज़न चेंज हो चुकी है, हमारे यहाँ टेम्परेचर अभी 20 डिग्री के आसपास रहना स्टार्ट हो चुका है। तो अभी फ्रेंड्स स्प्रिंग सीज़न स्टार्ट हो चुकी है। तो स्प्रिंग सीज़न फ्रेंड्स हमारे प्लांट्स के ब्लूम्स की सीज़न कहलाती है। और अगर आपके प्लांट की हेल्थ अच्छी हो, अगर प्लांट आपके प्लांट के ऊपर Fungus या तो किसी भी टाइप का Pest नहीं लगा हो, तो बाद में आपके जो रोजेज़ है वो बहुत ही अच्छी ग्रोथ कर सकते हो और फ्लावरिंग्स भी दे सकते हैं। तो कल जो मैंने वीडियो बनाई थी संडे अपडेट की वीडियो में, मैंने आपको इन्फॉर्मेशन दी थी कि रोजेज़ पे ये स्प्रिंग सीजन में फ्रेंड्स कुछ ऐसे Pest इंसेक्ट्स लग सकते हैं जिसकी वजह से आपके जो प्लांट है वो फ्लावरिंग्स नहीं कर पाएंगे। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दिया है, तो वहाँ पे जाके वो वीडियो पूरी देख सकते हो। आज की वीडियो फ्रेंड्स रोजेज़ से रिलेटेड Fungus के ऊपर है। बहुत सारे लोग ये मानते हैं कि Fungus पर्टिकुलरली मानसून की सीज़न में लगते हैं और बाकी सीज़न में उतनी जल्दी प्लांट के ऊपर Fungus नहीं लगता, लेकिन फ्रेंड्स ये जो चीज़ है ये एक मिथ है। Fungus 12 महीने लग सकता है। अच्छे से अच्छे समर्स में भी फ्रेंड्स आपके जो रोजेज़ के ऊपर Fungus लग सकता है और स्प्रिंग सीज़न में भी लग सकता है। जैसे कि अभी स्प्रिंग सीज़न स्टार्ट होने वाली है, जैसे ही सीज़न चेंज होती है तो Fungus हमारे प्लांट्स के ऊपर एक्टिवेट होना स्टार्ट हो जाते हैं। तो उनमें से जो स्प्रिंग सीज़न में जो Fungus आपके प्लांट के ऊपर लगेगा वो है डायबैक की बीमारी का Fungus. डायबैक की बीमारी का Fungus इतना खतरनाक होता है जो आपके पूरे प्लांट को ख़त्म कर सकता है अगर आपने टाइम से उसकी केयर नहीं की प्लांट की, या तो आपने Fungicide का स्प्रे नहीं किया, या तो आपने राह देखा कि जैसे ही आपके प्लांट के ऊपर Fungus निकलना स्टार्ट हो गए तभी फ्रेंड्स आपने अगर उसके ऊपर ट्रीटमेंट की तो बाद में वो प्लांट को बचाना मुश्किल हो जाता है। तो सबसे पहली चीज़ ये है फ्रेंड्स कि हमें प्रिकॉशंस लेना है। प्रिकॉशंस क्या लेने हैं वो मैं आपको बताऊंगा। तो सबसे पहली चीज़ प्रिकॉशन में आपको ये करना है कि Fungicide का एप्लीकेशन एवरी वीक आपको अपने प्लांट के ऊपर करना है। मैं आगे आपको बताऊंगा कौन सा Fungicide हमें यूज़ करना है, organic और chemical दोनों तरीका मैं आपको बताऊंगा, लेकिन सबसे पहले मैं प्रिकॉशंस बता देता हूं। तो सबसे पहला प्रिकॉशन आपको ये करना है फ्रेंड्स कि आपको अपने प्लांट के ऊपर Fungicide का स्प्रे करना है एवरी वीक कंपलसरी। भले आपका प्लांट डायबैक नहीं हो रहा हो, आपके प्लांट के पत्ते हेल्दी हो रहे हो, लेकिन फिर भी फ्रेंड्स आपको Fungicide का स्प्रे एवरी वीक करना है। Fungicide का स्प्रे हमेशा रात के वक्त कीजिए, दिन के वक्त Fungicide का स्प्रे मत कीजिए, इससे प्लांट को Fungicide की हीटनेस का असर हो सकता है। तो इसीलिए हमेशा रात के वक्त Fungicide का स्प्रे करिए। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ है फ्रेंड्स वो है Watering. फ्रेंड्स रोजेज़ को पानी बहुत ही अच्छा लगता है। अगर आप अपने रोजेज़ के ऊपर रेगुलरली शावरिंग करते हो या तो रेगुलरली पानी का स्प्रे करते हो, और जैसे ही अभी टेम्परेचर बढ़ रहा है तो दिन में दो दो बार स्प्रे करना पड़ता है, तो जैसे ही स्प्रे करते हो पानी का तो Fungus लगने के चांसेस भी बढ़ जाते हैं। तो पानी का स्प्रे तो हमें करना है, रोजेज़ को अच्छी तरह शावरिंग भी करनी है, लेकिन साथ में अगर आप Fungicide का स्प्रे करोगे तो बाद में आपके जो प्लांट है वो Fungus से बचे रहेंगे। में फ्रेंड्स अगर आप अपने प्लांट के अंदर Watering सही ढंग से करोगे, Watering का पूरी एक मेरी वीडियो मौजूद है, तो वो वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा कि हमें अपने प्लांट्स के अंदर Watering कैसे करनी है। तो वो वीडियो आप देख लीजिए, आपको आइडिया आ जाएगा कि किस हिसाब से हमें अपने प्लांट को कितनी क्वांटिटी में पानी देना है। तो अगर आप अपने प्लांट को पानी सही ढंग से दोगे, यानी कि लो Watering भी नहीं होनी चाहिए, ओवर Watering भी नहीं होनी चाहिए।
पानी हमें तभी देना है जब इसकी सॉइल ड्राई होने पे आ जाए। और मैंने जो क्वांटिटी पानी का बताया है वो क्वांटिटी के हिसाब से फ्रेंड्स अगर आप अपने प्लांट को पानी दोगे तो बाद में आपके प्लांट के अंदर कभी भी लो वाटरिंग भी नहीं होगी और ओवर वाटरिंग भी नहीं होगी। ओवर वाटरिंग हुई तो बाद में आपका जो प्लांट है वो डायबैक की बीमारी का Fungus का शिकार हो सकता है, और अगर लो वाटरिंग हुई तो भी फ्रेंड्स आपका जो प्लांट है वो Fungus का, डायबैक के Fungus का शिकार हो सकता है। उसके अलावा दूसरे भी Fungus फ्रेंड्स आपके प्लांट के लीव्स के ऊपर डेवलप होना स्टार्ट हो जाएंगे और धीरे धीरे करके आपके प्लांट को ख़त्म कर सकते हैं। तो ये एक प्रिकॉशन आपको लेनी है कि वाटरिंग आपको सही ढंग से करना है। तीसरी बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आप अपने प्लांट को स्टैंड के ऊपर रखिए। जैसे कि देख रहे हो फ्रेंड्स, मैंने ये प्लांट को ज़मीन से ऊपर रखा है। ज़मीन से ऊपर रखने का बहुत ही बड़ा एक प्लस पॉइंट ये है कि जैसे ही फ्रेंड्स आप अपने प्लांट को पानी देते हो तो पानी ड्रेनेज होल से बाहर निकलना स्टार्ट हो जाता है। जैसे कि देख रहे हो फ्लोरिंग के ऊपर पानी पड़ा हुआ है, लेकिन फ्रेंड्स हमारे पॉट के ऊपर वो पानी टच नहीं हो रहा है। अगर ये पानी पॉट के साथ टच होता रहेगा तो नीचे वाला जो पॉट का हिस्सा है वो हमेशा पानी को अपने अंदर सक करता रहेगा। जैसे कि ये मिट्टी का गमला है, मिट्टी का गमला पानी को अपने अंदर बहुत ही जल्दी सक कर लेता है और बाद में ये अंदर जो बेस की सॉइल रहती है, अंदर वाली सॉइल, वो हमेशा फ्रेंड्स मॉइस्ट रहेगी। वो सॉइल फ्रेंड्स ज़्यादातर गीली रहेगी तो बाद में रूट रॉट की प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। तो ये भी एक प्रिकॉशन रखिए, प्लांट को हमेशा ऊपर से रखिए, कभी भी प्लांट को फ्रेंड्स नीचे फ्लोरिंग के साथ टच करके मत रखिए। या तो फ्रेंड्स आपके पास कुछ ऐसा स्टैंड नहीं हो तो नीचे फ्रेंड्स पॉट के नीचे कुछ पत्थर के टुकड़े डाल दीजिए, यानी कि पत्थर डाल दीजिए और पत्थर के ऊपर फ्रेंड्स आप अपने प्लांट को बिठा दीजिए, यानी कि आधे एक इंच ऊपर रहना चाहिए फ्लोरिंग से। अगर ये कुछ इतना डिस्टेंस रहेगा तो बाद में आपका जो प्लांट है नीचे से पानी अपने अंदर सक नहीं करेगा और फाइनली फ्रेंड्स इसके अंदर कभी भी ओवर वाटरिंग की प्रॉब्लम नहीं होगी और आपका प्लांट डायबैक की बीमारी से हमेशा बचा रहेगा। चौथा जो प्रिकॉशन आपको करना है, जैसे कि फ्रेंड्स आप अपने प्लांट के ऊपर कटिंग करते हो, जैसे कि ये जो फ्लावर निकला हुआ है, फ्लावर जैसे ही ये कंप्लीट होगा तो हम यहाँ से प्लांट को कट कर लेंगे। फ्लावर जैसे ही हम कट करते हैं उसके बाद फ्रेंड्स आपको Fungicide का एप्लीकेशन कर देना है, यानी कि Fungicide का पेस्ट वो कट एरिया पे लगा देना है ताकि आगे चल के आपका जो प्लांट है डायबैक की बीमारी का शिकार ना हो सके। तो ये कुछ ऐसे प्रिकॉशंस है फ्रेंड्स जो आपको फॉलो करने हैं, जिसकी वजह से आपका जो प्लांट है Fungus के इन्फेक्टेड जल्दी ना हो और वो प्लांट आपको आगे चल के बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग्स भी देगा और न्यू शूट्स भी इसके ऊपर से डेवलप होना स्टार्ट, स्टार्ट हो जाएगी। बात आ जाती है कि Fungicide हमें कौन सा इस्तेमाल करना है। मैं आपको केमिकल और ऑर्गेनिक दोनों तरीका बताऊंगा। सबसे पहले फ्रेंड्स मैं ऑर्गेनिक तरीका बताऊंगा। ऑर्गेनिक तरीके में सबसे बेस्ट अगर आप कोई भी Fungicide ढूंढने जाओगे तो वो है baking soda. Baking soda friends अपने आप में ही अल्कलाइन बेस पे होता है और Fungus जनरली अल्कलाइन बेस वाली चीज़ों पे जल्दी एक्टिवेट नहीं होता। बेकिंग सोडा फ्रेंड्स हमें एक ग्राम लेना है, एक लीटर पानी में अच्छी तरह मिक्स कर लीजिए और हफ्ते में एक बार फ्रेंड्स आप अपने प्लांट के लीव्स के ऊपर, लीव्स के नीचे और बाद में ये जो ग्राफ्ट एरिया है वहाँ पे अच्छी तरह फ्रेंड्स प्लांट के ऊपर बेकिंग सोडा का स्प्रे कर लीजिए।
और हो सके तो फ्रेंड्स ड्रेंचिंग भी करिए। ड्रेंचिंग फ्रेंड्स हमें रेगुलरली नहीं करनी है, यानी कि अगर आपका जो प्लांट है वो हेल्दी प्लांट है, जैसे कि अभी देख रहे हो हमारे प्लांट के ऊपर किसी भी टाइप का प्रॉब्लम नहीं है, तो बाद में हमें वो बेकिंग सोडा वाला पानी सॉइल के अंदर नहीं डालना है। लेकिन फ्रेंड्स अगर आपका जो प्लांट इन्फेक्टेड हुआ, आपके प्लांट के ऊपर Fungus लगा है, डाईबैक लगा है, यानी कि कोई स्टेम डाईबैक हो रही है, तो मतलब अंदर के जो रूट सिस्टम है वो ख़राब होना स्टार्ट हो चुके हैं Fungus की वजह से। तो इसीलिए फ्रेंड्स तब हमें उसको बेकिंग सोडा वाला लिक्विड हमें अपने प्लांट की सॉइल के अंदर डाल देना है। हफ्ते में एक बार डालना है। और अगर आप हफ्ते में एक बार स्प्रे भी करोगे बेकिंग सोडा का, तो ये दोनों चीज़ अगर आप करोगे हफ्ते में एक बार, तो बाद में आपके जो प्लांट है वो Fungus से बच जाएंगे। तो ये पहली ट्रीटमेंट है जो बहुत ही अच्छी ट्रीटमेंट है ऑर्गेनिक। अब फ्रेंड्स मैं आपको केमिकल ट्रीटमेंट बताऊंगा कि केमिकली हम अपने रोजेस के ऊपर कैसे ट्रीटमेंट कर सकते हैं। केमिकल में फ्रेंड्स जो साफ Fungicide आता है, या तो कोई भी ऐसा दूसरा Fungicide जो कार्बन डेंजिम प्लस मैंकोजेब का कॉम्बिनेशन हो, ये एक केमिकल कॉम्पोजिशन है कार्बन डेंजिम प्लस मैंकोजेब। अगर ये कॉम्बिनेशन वाला Fungicide अगर आप यूज़ करते हो तो बाद में आप अपने प्लांट के ऊपर ये डाईबैक वाला Fungus भी मिटा सकते हो और साथ में कोई भी दूसरी टाइप का Fungus है वो भी इजीली आपके प्लांट के ऊपर नहीं लगेगा। तो ये जो Fungicide है फ्रेंड्स, ये Fungicide हमें 2 ग्राम लेना है, 1 लीटर पानी में अच्छी तरह मिक्स कर लेना है और हफ्ते में एक बार हमें अपने प्लांट के लीव्स के ऊपर, ब्रांचेस के ऊपर ही और ये ग्राफ्टेड एरिया के ऊपर अच्छी तरह स्प्रे कर लेना है। और वो Fungicide फ्रेंड्स आप सॉइल के अंदर भी डाल सकते हो, लेकिन फिर भी वहाँ पे भी यही कंडीशन आएगी। अगर आपका प्लांट डाईबैक हो रहा हो, आपके प्लांट की जो ब्रांचेज है वो डाईबैक होने पे आ रही हो, तो बाद में वो Fungicide हफ्ते में एक बार आप अपने प्लांट की सॉइल के अंदर भी डाल सकते हो। अब क्वांटिटी फ्रेंड्स हमें उतनी ही रखनी है, जैसे कि फ्रेंड्स अगर आप अपने प्लांट के सॉइल के अंदर 200 से 250 एम एल जितना पानी देते हो तो 200 से 250 एम एल जितना ही वो Fungicide हमें अपने प्लांट की सॉइल के अंदर अप्लाई करना है। Fungicide हमें सॉइल के अंदर तभी डालना है जब आपका प्लांट इन्फेक्टेड हो। अगर आपका प्लांट हेल्दी हो तो बाद में सॉइल के अंदर Fungicide का एप्लीकेशन करने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। आप अपने प्लांट के ऊपर Fungicide का स्प्रे करिए, इससे फ्रेंड्स आपका जो प्लांट है वो आने वाली सीज़न में बचा रहेगा, इसके ऊपर Fungus नहीं लगेंगे और आपका जो प्लांट है वो बहुत ही अच्छी ग्रोथ कर सकेगा। तो आने वाली सीज़न में फ्रेंड्स ये जो पर्टिकुलर प्रॉब्लम्स है, ये प्रॉब्लम्स आपके रोजेस को ख़त्म कर सकती है। अगर आपने ये प्रिकॉशंस ले लिए, अगर आपने अभी से ही फ्रेंड्स ये Fungicide का स्प्रे रेगुलरली एवरी वीक आपने अपने प्लांट के ऊपर करना स्टार्ट कर लिया, तो बाद में आगे चल के ये सारी प्रॉब्लम्स आपके प्लांट के ऊपर नहीं आएगी और आपका प्लांट आगे बढ़ता जाएगा, ग्रो करता जाएगा और आने वाली सीज़न तक यानी कि आने वाले विंटर्स तक ये बहुत ही अच्छी ग्रोथ अपने कर लेगा। तो अगर आपको किसी भी टाइप का कंफ्यूजन हुआ फ्रेंड्स ये टॉपिक से रिलेटेड, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो, मैं आपको रिप्लाई दूंगा। टिल then के लिए थैंक यू फ्रेंड्स।